I am Hindustan, I am ashamed लिखकर हाथ में प्लेकार्ड पकड़े देवी स्थान पर दोष लगाते ये बॉलीवुड के सो कॉल्ड सितारे जो हर दूसरे दिन अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर जाते हैं, आज चुप हैं। आज उनमें से किसी के हाथ में कोई प्लेकार्ड नहीं है ये कहते हुए I am secular India and I am ashamed on Ajmer Sharif where hate nurtures. Ajmer Sharif में हर फिल्म से पहले जाकर भारत के लोगों के समक्ष बॉलीवुड ने जो एग्जाम्पल खड़ा किया है वो अद्भुत है। प्रतिवर्ष दर्जनों बो-, बड़े बॉलीवुड के सितारे, ये देखो, ये, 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 ये सब भरे पड़े हैं, जो नाम आप बोलो वो Ajmer Shareef में मिलेगा। इससे उस स्थान की एड होती है, समाचार पत्रों में हाईलाइट होते हैं और लोगों का क्रेज बनता है उस स्थान के लिए। लेकिन अजमेर से कुछ ही दूरी पर, या कहें मात्र 14 किलोमीटर की दूरी पर पुष्कर ब्रह्मा मंदिर है। आपने कितने बॉलीवुड के सितारों को ये थोड़ा सा डिस्टेंस कवर करते हुए देखा है? बस इसी थोड़े से डिस्टेंस को आज इस एपिसोड में कवर करेंगे। देखते रहिए Aaj ki Taza Khabar. Ajmer Shareef के खादिम गौहर चिश्ती इतने शरीफ हैं कि वो कहता है कि इस लड़की को गुस्ताखे नबी वाली सज़ा दे दो, और फिर उसके बाद उदयपुर टेलर कांड वाले दोनों लड़कों में से एक लड़का रियाज अतारी को मिलकर भी आता है, और जिस दिन वो खादिम रियाज अतारी को मिलता है उसी दिन रियाज अतारी का एक वीडियो बनता है जिसमें वो सभी गुस्ताखों को धमकाता है। बताया जाता है कि खादिम ने ही रियाज को कहा था कि जो भी कन्हैया लाल के साथ करे उसका वीडियो बना ले। Ajmer Shareef के दूसरे खादिम सलमान चिश्ती ने अपना घर, अपनी प्रॉपर्टी उसके नाम करने की बात कही जो इस लड़की को गुस्ताखे नबी वाली सजा दे। पुलिस ने इसे अरेस्ट किया और साथ में पुलिस ने ही इसे कहा, अरे यार तू ये बोल दे कि नशे में था, तुझे बचाना आसान हो जाएगा।
कौन सा नशा कर रखा था वीडियो बनाते टाइम?
Ajmer Shareef का तीसरा खादिम सरवर चिश्ती कहता है ऐसा प्रदर्शन करेंगे, ऐसा प्रदर्शन करेंगे कि पूरा भारत हिल जाएगा।
Sarwar Chishti of the Anjuman Committee, he say, he say, he made this statement during the election of the Anjuman Committee in which he said that if there is mischief in the glory of the Prophet, it will not be tolerated and we'll create such a movement that India will be shaken.
इनका प्रदर्शन पिछले कुछ समय से आप देख ही रहे हैं, बेंगलोर में देखा, दिल्ली में देखा, राजस्थान में देखा, तो प्रदर्शन का अर्थ आप स्वयं निकाल सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि हिंदुओं का इकोनॉमिक बॉयकॉट किया जाएगा।
आज अजमेर हिंदुओं ने दरगाह बाजार और नला बाजार के हिंदुओं ने शर्मा के समर्थन में जुलूस निकाला है और 12 बजे तक दुकानें बंद रखी हैं सुबह से। इस बात को सस्ते में मत लो, इस बात को आगे से आगे हर जगह बोलो, हर ताकि लोग इनसे एक रुपए का भी धंधा ना करें।
पर प्रश्न यहाँ पर यह कि क्या इस समाज को हिंदुओं का आर्थिक बहिष्कार करने की आवश्यकता है जब ये मात्र हलाल ही खरीदते हैं? आशा थी भारत को हिलाने की, पर अजमेर और Ajmer Shareef स्वयं हिल गया। हिंदुओं ने अजमेर जाना छोड़ दिया और जो शुक्रवार को मधुमक्खी के छत्ते की तरह भरा रहता था, इस बार वो खाली था। एक शुक्रवार में खादिम ने बयान बदल लिया और कहा, वो सब जिन्होंने बयान दिए थे वो तो ऐसे ही चुन्नू मुन्नू वर्कर्स थे। असली हाजी सलमान चिश्ती जो 26वीं जनरेशन है, गद्दी नशीन है, उन्होंने उनके बयानों को कंडेम किया है और कहा है कि हिंदू मुसलमानों का जो समागम है वो अजमेर में होता है, यही वो स्थान है। पर अजमेर जाने वाले हिंदू कुछ दिनों में फिर से अजमेर जाना प्रारंभ कर देंगे, पैसा चढ़ाना प्रारंभ कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अजमेर की दरगाह में जो पैसा चढ़ेगा वो डोनेशन बॉक्स में ही जाएगा, किंतु एक वर्ष में डोनेशन बॉक्स में जो पैसा निकला वो था मात्र साढ़े सात लाख रुपए। खादिम और दीवान के बीच आपसी समझौता हुआ कि डोनेशन बॉक्स में पैसा मत डलवाओ, पैसा खादिमों को ही लेने दो और दो वर्ष का दो करोड़ दीवानों को खादिम दे देंगे। अजमेर में पंद्रह डोनेशन बॉक्स लगे हैं, पर लोग जाकर खादिमों के हाथ में ही पैसा रखकर आते हैं, परंतु मंदिरों में पुजारियों के हाथ में पैसा रखते समय उनको लूट लग रही होती है। सरकार ने Ajmer Shareef से पूछा कितना चढ़ावा आया, तो उत्तर मिला वो हम अकाउंट नहीं रखते, लोग खादिमों को दे जाते हैं, वर्षों से ऐसा ही चलता आ रहा है, अब हम क्या कर सकते हैं। भारत की फिल्मों में अक्सर दिखाया जाता है कि गोवा में ड्रग्स का प्रॉब्लम है। मलंग की रिलीज के बाद वहां की मिनिस्ट्री ने इस बात पर संज्ञान भी लिया कि ये फिल्में गोवा की इमेज को धूमिल कर रही हैं और आगे से ऐसा होने से रोका जाएगा, परंतु देश के ड्रग्स कैपिटल तो निजामुद्दीन और अजमेर हैं। क्या कॉमन है इन दोनों स्थानों पर? क्या कोई बॉलीवुड या अगली बार ड्रग की कहानी को निजामुद्दीन या अजमेर में बनाएगा, या फिर बस कुन फाया कुन फाया के गाने गाए जाएंगे और लोगों को प्रेरित किया जाएगा इन दोनों ही स्थानों पर जाने के लिए? क्या इस सब के बाद बॉलीवुड अजमेर जाना बंद करेंगे, या फिर 21 वर्षीय संजय गुप्ता की तरह उन लोगों को भी महीनों के लिए जेल में डाल दिया जाएगा जो हिंदुओं को ये कहते मिलेंगे भाई अजमेर जाना बंद करो क्योंकि इसका इतिहास घिनौना है। यदि हम अजमेर दरगाह की बात करें तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह बताई जाती है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की गवर्नमेंट द्वारा रिकमेंडेड बायोग्राफी हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती को यदि आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ख्वाजा ऐसे थे कि इमेच्योर गाय को दुधारू गाय बना देते थे। ख्वाजा ऐसे थे कि वो बिना हाथ लगाए अपने दुश्मनों की आंखें फोड़ देते थे, वो पूरी की पूरी नदी को सुखा देते थे। राजस्थान में पानी की कमी काहे हुई है हमें पता नहीं। मरे हुए को जीवित कर देते थे, ऐसे चमत्कारी थे बाबा। ऐसे चमत्कार आज भी भारत में होते रहते हैं जब गूंगे बोलने लगते हैं।
ये तेरी बहन बोल नहीं सकती थी।
बोल सकती थी।
मेरा यसु यसु मेरा यसु यसु।
हाँ हाँ बेटे अभी क्या हुआ अभी क्या हुआ?
बोलने लगी।
मेरा यसु यसु।
लीवर की सूजन ऐसे चली जाती है।
अपना बच्चा है यार। ए ऋतिक इधर किधर तो किधर कहते हैं कौन से लीवर किधर है क्या है? इधर सुजन इधर को अच्छा हाथ निकाल। In the name of Jesus swelling go in the name of Jesus सूजन जा। मैंने बोला वो दिन और आज के दिन उसने कोई गोली नहीं खाई।
बायोग्राफी आगे कहती है कि पृथ्वीराज चौहान मोइनुद्दीन चिश्ती को अजमेर से भगाने की कई बार प्रयास कर चुके थे, पर कभी सफल नहीं हुए। एक बार पृथ्वीराज चौहान ने अजय पाल को, जो कि काला जादू जानता था, उसे भेजा मोइनुद्दीन चिश्ती को काबू करने के लिए, पर ख्वाजा तो ख्वाजा थे। उन्होंने अजय पाल को सातवें आसमान की सैर करने के लिए भेज दिया और सैर करने के बाद जब वापस अजय पाल आया तो वो कन्वर्ट हो गया। अजय पाल अपनी मृत्यु के बाद आज भी अजमेर में ही हैं और जो लोग रास्ता भटक जाते हैं उन्हें रास्ता दिखाया जाता है। जब घोरी ने पृथ्वीराज को धोखे से हराया तो उसके बाद मोइनुद्दीन चिश्ती ने सत्रह शब्द बोले जो बायोग्राफी में लिखे हैं। उनके शब्द थे, हमने राजा को जीवित पकड़ लिया और उसे आर्मी ऑफ इस्लाम के सुपुर्द कर दिया। ख्वाजा ने पृथ्वीराज चौहान को इस्लाम ऑफर किया पर उन्होंने मना कर दिया। वो मोइनुद्दीन चिश्ती ही था जिसने घोरी को भारत पर फिर से चढ़ाई करने के लिए उकसाया था, जब पृथ्वीराज से हार कर घोरी उदास बैठा हुआ था। घोरी की जीत के बाद ख्वाजा का सपना हकीकत की ओर प्रारंभ हुआ और अब सपने को रोकने के लिए पृथ्वीराज चौहान नहीं था। ये सब बायोग्राफी में लिखा हुआ है। प्रश्न आपसे कि वो सपना क्या था। Ajmer Shareef की दरगाह की ऑफिशियल वेबसाइट कहती है कि चिश्ती के डिवोटीज ने एक रात एक राजा की बेटी को कैप्चर या अबडक्ट कर लिया। पहले राजा का नाम पृथ्वीराज लिखा होता था, बाद में पृथ्वीराज को हटा दिया गया, अब मात्र राजा लिखा है। राजा की बेटी तेरह चौदह वर्ष की थी और ख्वाजा के सामने उसे पेश किया गया। लड़की को इस्लाम कबूल करवाया गया और उसके उपरांत लड़की का निकाह मोइनुद्दीन चिश्ती के साथ किया गया। मोइनुद्दीन चिश्ती की आयु उस समय अस्सी वर्ष के आसपास थी और इसे बरशत कहा गया। बरशत यानी प्रॉफिट आपके सपने में आए और आपको आज्ञा दें कि आप ये करें, वो करें या निकाह करें। पाकिस्तान में इस प्रकार के अबडक्शन रोज होते हैं। औसतन रोज तीन लड़कियों के अबडक्शन के समाचार आते हैं, उन्हें कन्वर्ट किया जाता है और फिर उसके बाद उनका निकाह किसी के भी साथ करा दिया जाता है। और यदि Islamic the legacy of forced conversion, imperialism and slavery, जिसके ऑथर एम ए खान थे, उसको पढ़ा जाए तो उसमें पता चलता है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जब भारत आए तो उसके बाद उन्होंने यहाँ पे बहुत सारे मंदिर देखे और उन मंदिरों को जो आइडल्स थे उसमें उनको रेज करने का, तोड़ने का उन्होंने प्रण लिया था। और उन्नीस सौ बयानवे सोफिया कॉलेज कांड, अजमेर दरगाह के चिश्तियों ने कई कॉलेज की लड़कियों के साथ जो किया उस पर तो एक पूरी डॉक्यूमेंट्री या पूरी एक फिल्म या पूरी एक वेब सीरीज बन सकती है, पर बॉलीवुड तो सर पर चादर उठाकर चादर चढ़ाने के लिए लीन है। उन्नीस सौ बानवे में जब सौ से अधिक लड़कियों की नग्न फोटो पूरे अजमेर में बट रही थी और जिसे भी वो फोटो मिलता वो उन लड़कियों को ब्लैकमेल करता। छह लड़कियों ने इसके चलते खुद को, पुलिस ने इतने हाई प्रोफाइल केस में लचर रवैया अपनाया, यहां तक कि ये तक कह दिया कि उन लड़कियों का कैरेक्टर सही नहीं था। आज भी पुलिस कह रही है, अ, बोल दो शराब पीकर बोल दिया था, आसानी होगी तुम्हें बचाने में। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हमें यूपीआई Patreon के माध्यम से सपोर्ट कर सकते हैं। आप देख रहे थे Aaj ki Taza Khabar। जय हिंद, जय भारत।